नमस्कार, Reena's Food Corner में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में फ्रेश नारियल और मूंगफली का बर्फ़ी बनाएंगे, जिसे बहुत ही आसान तरीके से बनाया गया है।
और हेल्दी वर्जन करने के लिए इसे गुड़ में बनाएं।
सारे टिप्स एंड ट्रिक्स को फॉलो करते हुए आप पहली बार भी इसे बनाते हैं तो बहुत ही अच्छा बनेगा। वीडियो शुरू करने से पहले यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर दें और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना ना भूलें। तो आइए देखिए इसे कैसे बनाते हैं।
अब नारियल को तोड़ें, 15 से 20 मिनट के लिए उसे फ्रीज़र में रखें, जिससे आसानी से नारियल निकल जाता है। नारियल को तोड़ने के लिए उसके तीन होल में एक होल सॉफ्ट होता है, उसे चाकू से निकाल लें और उसका पानी कलेक्ट कर लें। सेंटर में पानी लगाएं उस नारियल का, उसके बाद उसे तोड़ें। दो टुकड़े में अच्छे से कट जाता है, मीन्स टूट जाता है। तभी आप फ्रीज़र में रखें 10 से 15 मिनट के लिए। नारियल को छोटे-छोटे टुकड़े में कट कर लें। आप चाहें तो उसके छिलके को निकाल सकते हैं, तब इसे ग्रेट करें या फिर पल्स मोड में इसे दरदरा पीस लें। पीसते वक्त पानी ना डालें। इस तरह का दरदरा बनाएं। अब एक कप भुना हुआ मूंगफली लें। आप इसे माइक्रोवेव में या कुकर में भून सकते हैं। इसका छिलका निकाल सकते हैं। भुने हुए मूंगफली को हाथों से हल्के से रगड़ें। उसके बाद मूंगफली को फटक लें, जिससे छिलके अलग हो जाते हैं। आप बिना छिलका निकाले भी मूंगफली को दरदरा पीस सकते हैं। इस तरह से मैंने मूंगफली रख लिया है। अब उसी मिक्सी जार में मूंगफली को दरदरा पीस लें। एक साथ मिक्सी को ना चलाएं, नहीं तो तेल छोड़ देगा। ऑन ऑफ ऑन ऑफ करके मिक्सी को चलाएं या फिर पल्स मोड में मिक्सी को चलाएं, तब भी दरदरा इसे पीस सकते हैं, कुछ इस तरह से। अब एक पैन में एक कप चीनी लें या स्वाद अनुसार चीनी ले लें। आप डेढ़ कप से भी इसे बना सकते हैं या फिर चीनी को डबल कर सकते हैं। वन फोर्थ कप इसमें पानी डालें, लगभग चार टेबल स्पून। अब चीनी को पिघला लें। चीनी पिघल रही है, थोड़े से इसमें बबल्स भी दिख रहे हैं। चम्मच में इसे ले लें और थोड़ा ठंडा करें। फिर उंगलियों के बीच में लगा करके देखें, अभी हल्का सा एक तार बन रहा है। वन फोर्थ कप इसमें मावा मिला दें, यदि है तो आप डाल दें। उसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें चीनी के साथ। मावा घुल भी गया है। अब इसमें ग्रेटेड नारियल डाल दें। लो फ्लेम करके इसे थोड़ा पकाएं, लगभग तीन से चार मिनट के लिए। गैस का फ्लेम हाई ना करें, इसे लगातार चलाएं। अब इस स्टेज में मूंगफली का दरदरा पाउडर डाल दें।
उसे अच्छी तरह से मिलाएँ। एक टेबल स्पून इसमें रोस्टेड वाइट तिल डालें और इसे अच्छी तरह से मिला लें। तिल डालने से काफ़ी हेल्दी बन जाता है। तिल डालना ऑप्शनल है। गैस ऑफ़ करें और इसे लगातार चलाते हुए ठंडा करें। अब इसको जमाएँगे। इसके लिए एक प्लेट को ग्रीस करें घी से या तेल से। सेट होने के लिए इस पर डाल दें प्लेट पर और उसे अच्छी तरह से स्प्रेड करें और इसे स्मूथ भी कर दें। अब इसे ठंडा करेंगे। इसे जाली से ढक दें। आधे घंटे के बाद इसे चाकू से कट करें। शेप एंड साइज़ ऑप्शनल है। दोनों तरफ़ से इसे कट कर लेंगे। अभी ये थोड़ा गीला है, फिर भी मैं आपको एक दिखा रही हूँ लेकर के। फिर से इसे ढक करके ठंडा कर लेंगे। आप इसे फ्रिज में भी रख सकते हैं सेट होने के लिए, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी इसे बाहर ही रहने दें। रूम टेम्परेचर पर इसे ठंडा करें। मूंगफली नारियल की बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। बहुत ही जल्दी बन जाता है। और भी जल्दी बनाने के लिए आप इसमें मिल्क मेड डाल सकते हैं चीनी की जगह पर। उसके लिए दो तीन मिनट के लिए नारियल को भूनें, मूंगफली डालें और मिल्क मेड डाल दें। किसी एयर टाइट कंटेनर में इसे रखें। सभी को खिलाएँ। बाज़ार की मिठाई इसके सामने फेल हो जाती है। तो आप इसे कब बना रहे हैं? आप इसे बनाएँ और अपना अनुभव Reena's Food Corner में कमेंट करें। और भी वीडियोस को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएँ। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and thanks for watching.